हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अर्किटेक्ट मंदीब चौधरी और आप देख रहे हैं हाउस डॉक्टर चैनल को आतो दोस्तों आईए आज के हाउस प्लान की बात कर लेते हैं आज का हाउस प्लान 15-2060 फिट का है और 900 स्प्वेर फिट का ये एरिया है अगर इसकी गज में बात करें तो ये 100 गज का प्लाट है इसी के साथ अगर इसकी कॉस्टिंग की बात की जाएं तो इसकी कॉस्ट आपको 28 से 30 लाख रुपे तक की आ सकती है इसी के साथ हम वीडियो के और आगे बढ़ते हैं और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी तो इसी के साथ हम दोस्तों वीडियो के और आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते ही आप सामने देखेंगे के सामने की तरफ आपको एक parking area मिल जाता है को parking area के साथ आपको एक थोड़ा सा green area देखने को मिल जाएगा और इसी के साथ अगर आगे की तरफ देखे आपको एक common toilet देखने को मिल जाता है तो दोस्तों इसी के साथ house के entrance पर आपको एक spacious drawing room देखने को मिल जाएगा आप देख सकते हैं अच्छा खासा space है और इसी के साथ सामने की तरफ आपको एक TV पैनल भी देखने को मिल जाता है तो अगर हम drawing room से आगे बढ़ेंगे तो आपको यहां पे staircase area देखने को मिल जाएगा स्टेर के नीचे आपको एक storage की जगाए मिल जाती है और एक side में आपको एक छोटी सी vanity देखने को मिल जाएगे हाँ तो दोस्तों अगर हम इससे आगे बढ़ेंगे तो सामने की तरफ आप हमारे गर का एक सुन्दर kitchen देख सकते हैं आप इसके ceiling designs देख सकते हैं और जो हमारे गर का यह kitchen है हमने इसको भी spacious रखा है ताकि आपको इस kitchen में काम करने में कोई भी तरह की दिक्त ना आए इसी के साथ हमने entry ले ली है हमारे house के first bedroom में आप इसको overall view देख लीजिए और इसी room के साथ आपको attach OTS मिल जाएगा और इसी OTS से जो हमारे house के अंदर का area है इसका ventilation होता रहेगा आपको ventilation की कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है तो room के साथ ही आपको walking closet देखने को मिल जाएगा और इसी के साथ आपको attach toilet भी मिल जाता है आप आगे वीडियो में देख सकते हैं अभी बारी है हमारे house के first floor की तो हम stairs से होते हुए हमारे first floor area की तरफ चलते हैं तो अभी हम हमारे house के first floor की तरफ आ गए हैं और first floor की सामने की तरफ आप देख सकते हैं आपको एक front में bedroom देखने को मिल जाएगा आप इसका overall blue देख लीजिए और इसी के साथ आपको attach toilet भी मिल जाता है और सामने की तरफ आपको एक balcony भी देखने को मिल जाएगी कर दो पर आपको एक जाएगी तो इसी के साथ हम बालकनी से होते हुए हमारे हाउस के फैमिली लाउंज एरिया की तरफ चलेंगे आप इसका सीलिंग डिजाइन देख सकते हैं और हमने यहाँ पे काफी अच्छा सोफा का एक अरेंजमेंट करके रखा हुए आप चाहें तो अपने हिसाब से इस जगाया को इस्तमाल में ले सकते हैं अभी बारी है हमारे हाउस के थर्ड बैडरूम की आप देख सकते हैं इसका और वरल व्यू और इसके साथ भी आपको OTS अटैच मिलेगा जो की हम आपको उपर दिखाएंगे और इसी के साथ आपको एक वाकिंग क्लॉजिट देखने को मिल जाएगा और इसी के साथ हमारा सेम नीचे की तरह है उपर आपको OTS टैच टॉइलेट भी मिल जाता है है तो यह मैं यह आगल हमारे हाउस का सटेर एरिया जो हमें हमारे हाउस के साथ दाव देक्टेख सकते हैं स्फोस्ट इस रूम के साथ आपको एक टॉइलेट अटैच मिल जाता है और इस रूम के साथ आपको एक बालकनी भी देखने को मिल जाती है अबाल के साथ आपको एक बालकनी भी जाता है अभी बारी है हमारे हाउस के टैरिस एरिया की आप देख सकते हैं पीछे की तरफ आपको एक परगोला देखने को मिल जाएगा और इसी के नीचे आपको एक अच्छी सिटिंग देखने को मिल जाती है और जो हमने इसके OTS की बात के थी OTS को आप उपर से देख सकते हैं अगर आप इस जगाएं पर अपने हिसाब से कुछ गाड़निंग करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं तो इसी के साथ हमारी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो दोस्तो अगली बार हम फिर मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ अगर आप इसका टूरी लियाउट डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा नमस्कार